अस्सलाम वालेकुम। आज हम पेडागॉजी का sub topic teaching strategies, techniques and skills discuss करने जा रहे हैं। आपसे छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल के बटन को प्रेस कर लीजिएगा। तो शुरू करते हैं लेक्चर। फर्स्ट क्वेश्चन है, discussion method can be used when, यानी डिस्कशन मेथड को आप कब यूज़ कर सकते हैं। The topic is easy, the topic is very difficult, the topic is difficult, all of the above. तो <clears throat> डिस्कशन मेथड को देखें ना, जब टॉपिक इजी हो तो फिर तो ये है कि डिस्कशन करने का फ़ायदा नहीं होता। जैसे वो एक्सप्रेस आप करते हैं बच्चों से, यानी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा बातचीत कर, करते हैं अगर वो टॉपिक इजी हो तो। अगर टॉपिक डिफ़िकल्ट हो बहुत ज़्यादा है तो फिर भी बच्चे डिस्कस नहीं कर पाते उस पर। तो इसलिए इसमें <clears throat> जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है वो क्या है, the topic is difficult. अगर टॉपिक डिफ़िकल्ट हो यानी सिंपली डिफ़िकल्ट हो तो आप डिस्कशन मेथड को यूज़ कर सकते हैं। Which of the following is a teaching aid, इनमें से कौन सी टीचिंग एड है? Tape recorder, working model of windmill, 16 mm film projector, all of the above. देखें ना, ये जब टीचिंग एड जो है ना, कोई भी मॉडल, कोई भी चीज़ जो कि आप बच्चों को दिखा के उस हवाले से उनसे आप बातचीत करते हैं, उस हवाले से उनको आप ब्रीफ करते हैं, तो वो टीचिंग एड ही कहलाती है। ये सारी चीज़ें टीचिंग एड में आ जाती हैं। डी हो जाएगा answer. The main aim of teaching is, teaching का जो असल मकसद है वो क्या है? To develop only thinking, to develop only reasoning, to give information, both A and B. अब देखें ना, टू गिव इंफॉर्मेशन, अगर आप सिर्फ ये करते हैं ना टू गिव इंफॉर्मेशन, तो इसमें आप डेवलप रीजनिंग और थिंकिंग को आप रिजेक्ट कर देते हैं। तो इसलिए अप्रोप्रिएट इसमें इन चार ऑप्शंस में से बोथ ए एंड बी हो जाएगा। आप टीचिंग का मकसद ये है कि थिंकिंग भी करवाएं उनसे, रीजनिंग भी करवाएं। The quality of teaching is reflected, आप कैसे देख सकते हैं कि आपने जो टीचिंग की है वो उसकी क्या क्वालिटी है, कितनी क्वालिटी टीचिंग आपने की है? तो by the pass percentage of students, जब बच्चे अगर ज़्यादा से ज़्यादा पास हों तो आपकी क्वालिटी ऑफ टीचिंग चेक होगी। By the quality of questions asked by the students, बच्चे किस तरह के सवाल करेंगे उससे पता चलेगा कि आपने कैसी टीचिंग की है। By the attendance of students in the class, बच्चों की क्लास में अटेंडेंस के ज़रिए से, या by the duration of silence maintained in the class, या क्लास में खामोशी की जो ड्यूरेशन है उससे पता चलेगा कि आपने टीचिंग कैसे की है, आपने बेहतर टीचिंग की है या नहीं। तो ये बेसिकली <clears throat> जो बच्चे सवाल करेंगे ना, by the quality of questions asked by the students, उससे पता चलेगा कि आपने कैसी टीचिंग की है। बच्चे अगर बिल्कुल ही सादा क्वेश्चन करें तो इसका मतलब ये है कि उनको चीज़ें समझ नहीं आई हैं।
The percentage the present annual examination system promotes rote learning, यानी रट्टाबाजी को प्रमोट करता है मौजूदा इम्तिहान इम्तिहानी निज़ाम। Does not encourage students to be regular in class, मौजूदा इम्तिहानी निज़ाम से बच्चों को ये इंकरेजमेंट नहीं मिलती कि वो रेगुलर हों क्लास में। Does not promote good study habits, तो अच्छी जो स्टडी की हैबिट्स हैं वो प्रोवाइड नहीं करता। तो ये तमाम चीज़ें जो मौजूदा एग्जामिनेशन सिस्टम है ना, तो उसमें ये तमाम ख़राबियाँ मौजूद हैं। Team teaching has the potential to develop. Team teaching ये होता है ना कि एक से ज़्यादा टीचर जब मिल के कोई चीज़ पढ़ाते हैं क्लास को, तो इससे क्या चीज़ डेवलप होती है? Cooperation, competitive spirit, highlight the gaps in each other's teaching. अब देखें ना, एक दूसरे की टीचिंग में हमने खराबियाँ तो नहीं निकालनी होती, तो कम्पिटिटिव स्पिरिट भी नहीं होती इसमें, बल्कि वो मिल के पढ़ा रहे होते हैं। कोऑपरेशन एक हद तक होता है। The habit of supplementing the teaching of each other, तो इससे आपकी हैबिट बनती है कि आप जो है ना दूसरे की टीचिंग में कुछ ना कुछ ऐड करते हैं, तो ये आपकी हैबिट बनती है। डी इसका आंसर हो जाएगा। Which of the following is the most important characteristic of open book examination system? जब आप जो है ना ओपन बुक एग्जामिनेशन लेते हैं, यानी किताब खोल के बच्चों को आप अलो करते हैं कि वो इम्तिहान दे सके, तो उससे क्या फ़ायदा होता है? स्टूडेंट्स बिकम सीरियस, बच्चे सीरियस हो जाते हैं। It improves attendance in the classroom, classroom में अटेंडेंस बेहतर होती है। या it compel students to think, बच्चों को सोचने पे आप मजबूर करते हैं। It reduce reduces examination anxiety among students, इससे बच्चों में इम्तहानी जो एक जो है ना एंग्जाइटी होती है, परेशानी होती है, वो ख़त्म होती है। तो इससे बेसिकली जो है ना जब आप ओपन बुक एग्जामिनेशन करते हैं तो बच्चों का जो है ना, बच्चों को आप कंपेल करते हैं कि वो सोचें, क्योंकि वहाँ से देख के कॉपी करके तो नहीं लिख सकते। तो इस तरह से बच्चों को आप क्या करते हैं, compel student to think. Which of the following method of teaching encourages the use of maximum senses, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा सेंसेस कौन से टीचिंग मेथड में इस्तेमाल होते हैं? सेल्फ स्टडी मेथड में, टीम टीचिंग मेथड में, लेबॉर्ट्री मेथड में या प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड में। तो ये देखें तमाम सेंसेस इस्तेमाल होते हैं आपके लेबॉर्ट्री मेथड में। आप टच भी करते हैं, आप देखते हैं, आप सुनते हैं, आप हैं ये इवन के चख भी सकते हैं। तो ये तमाम जो senses, maximum senses use use होते हैं वो लेबॉर्ट्री मेथड में इस्तेमाल होते हैं। Which of the following statement is correct, इनमें से कौन सी करेक्ट स्टेटमेंट है? Communicator should be soft spoken, जो बात करने वाला था उसको सॉफ्ट स्पोकन होना चाहिए। Communicator should have tolerance power, उसको बर्दाश्त उसके अंदर होनी चाहिए। Communicator should have fine fine senses, अच्छे उसके सेंसेस होने चाहिए। या communicator should have good personality, अच्छी पर्सनालिटी होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें ज़रूरी हैं, लेकिन जो है ना जब तक उसके सेंसेस अच्छे नहीं है ना तब तक वो अच्छी तरह से कम्युनिकेट नहीं कर सकता।
An effective teacher is one who can, एक जो बेहतर जो टीचर है, इफेक्टिव टीचर है, वो क्या कर सकता है, क्या करता है, control the class, correct the assignments carefully, दो जो असाइनमेंट्स है बच्चों की वो अच्छी तरह से चेक करता है, motivate students to learn, give more information in less time, ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देता है थोड़े टाइम में, या मोटिवेट करता है बच्चों को लर्न करने के लिए। तो जो सबसे जो इफेक्टिव टीचर की जो क्वालिटी है वो ये है कि वो बच्चों को मोटिवेट करता है लर्निंग के लिए, आमादा करता है उनको। Which of the following comprise teaching skills, इनमें से कौन सी जो है तो टीचिंग स्किल है? Explaining, black board writing, questioning, all of the above. तो ये तमाम जो है ना चीज़ें जो डिस्कस हुई हैं ये सारी टीचिंग स्किल्स में आ जाती हैं। Which of the following statement is most appropriate, जो बेहतर स्टेटमेंट कौन सी है? टीचर्स आर बॉर्न, टीचर्स पैदा होते हैं, टीचर्स यानी कि एक टीचर पैदाइशी टीचर होता है। Lecture method can be used for developing thinking, lecture method method के ज़रिए आप थिंकिंग को डेवलप करते हैं, सोच विचार को। टीचर्स कैन टीच, टीचर्स पढ़ा सकते हैं। Teachers can teachers help can create in a student a desire to learn, teacher की हेल्प एक स्टूडेंट के अंदर एक ख्वाहिश पैदा करती है सीखने के लिए। तो ये मोस्ट अप्रोप्रिएट देखें ना, बाकी वैसे ही स्टेटमेंट्स हैं, तो ये स्टेटमेंट जो है ना मोस्ट अप्रोप्रिएट आ जाएगी इसमें। नेक्स्ट है which of the following statement is correct, इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है? Syllabus is a part of curriculum, curriculum का एक पार्ट होता है सिलेबस, या curriculum is the same in all educational institutions affiliated to a particular university, तमाम जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनमें सिलेबस सेम होता है। Syllabus is an annexure to curriculum, curriculum का एक पार्ट होता है तो एनेक्सचर होता है यानी उससे जुड़ा जुड़ी हुई चीज़ होती है। Syllabus is not the same in all educational institutions, तो इस सिलेबस जो है ना ये बेसिकली क्या होता है, पार्ट होता है करिकुलर का। ये देखें ना सिलेबस करिकुलम एक बड़ी चीज़ है, बड़े लेवल की, यानी कि तमाम जो एक्टिविटीज़ आप एक स्कूल के अंदर कैरी आउट करते हैं वो तमाम वो करिकुलम कहलाती हैं, तो सिलेबस उसका एक हिस्सा होता है। Which of the following is not instructional material, इनमें से इंस्ट्रक्शनल मटेरियल कौन सा नहीं है? Transparency, audio cassette, printed material, overhead projector. Projector भी एक इंस्ट्रक्शनल मटेरियल है। इसी तरह ऑडियो कैसेट के ज़रिए आप पढ़ा सकते हैं और प्रिंटेड मटेरियल जो किताब वगैरह होती है उसके ज़रिए भी आप पढ़ा सकते हैं, लेकिन ट्रांसपेरेंसी ये एक टर्म है, ये कोई इंस्ट्रक्शनल मटेरियल नहीं है। Which of the following statement is not correct, इनमें से करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी नहीं है? Lecture method is one way process, बिल्कुल एक तरह का एक एक वन वे प्रोसेस होता है ये। Lecture method can develop knowledge, lecture lecture method के जरिए नॉलेज डेवलप होता है। Lecture method can develop reasoning, lecture method से रीजनिंग डेवलप होती है। During lecture method students are passive, lecture method के दौरान स्टूडेंट्स पैसिव होते हैं। इनमें से करेक्ट कौन सी नहीं है? देखिए ना, लेक्चर मेथड के जरिए क्या है, नॉलेज तो आ जाता है लेकिन रीजनिंग जो है ना तो ये नहीं आ सकती, यानी कि बड़े लेवल पे आप थिंकिंग जो है ना वो पैदा नहीं हो सकती, उसमें बच्चे पैसिव होते हैं।
The main objective of teaching at higher education level is, higher education में आप क्यों बच्चों को पढ़ाते हैं, उस पर उसका ऑब्जेक्टिव क्या होता है? नई इन्फॉर्मेशन देना, to prepare students pass examination, बच्चों को इम्तिहान पास करवाना, to develop the capacity to take decisions, उनमें ये एबिलिटी पैदा करना कि वो फैसले ले सकें, to motivate students to ask question during during lecture. तो ये बड़े लेवल पे क्या है कि उनसे उनमें उनके अंदर ये कैपेसिटी पैदा करना कि वो डिसीजन ले सकें। Which of the following statement is correct? Validity ensures reliability, reliability does not depend on objectivity, reliability ensures validity, reliability and validity are independent of each other. तो ये दोनों जो है ना तो इंडिपेंडेंट हैं, ये अलग अलग चीज़ें हैं, reliability and validity. Which of the following indicates evaluation? Evaluation नीचे जो दी गई चीज़ें हैं ना उनमें से कौन सी जो स्टेटमेंट है वो ये जाहिर करती है कि इवैल्यूएशन हुई है। Ram got 45 marks out of 200, 200 में से 45 नंबर इसने लिए, इसने 33% मार्क्स लिए और इसने फर्स्ट डिवीजन हासिल की। तो ये तमाम जो है ना ये स्टेटमेंट्स हैं वो ये जाहिर कर रही हैं कि आपने इवैल्यूएशन की है, all of the above. Teacher uses visual aids to make learning. Teacher visual aids क्यों इस्तेमाल करता है लर्निंग को कैसा बनाने के लिए? विजुअल यानी जो नजर आने वाली एड्स होती हैं। Simple, interesting, quicker, more knowledgeable. तो ये इंटरेस्टिंग बन जाती है आपकी लर्निंग, बच्चों की लर्निंग, अगर आप विजुअल एड्स इस्तेमाल करें, इंटरेस्टिंग इंटरेस्टेड होके वो लर्न करना शुरू करते हैं। The teacher's role at higher education level is to, higher education level पे टीचर का रोल क्या होता है? प्रोवाइड इंफॉर्मेशन टू स्टूडेंट्स, बच्चों को मालूमात देना, help students to solve their personal problems, अपने ज़ाती मसले हल करने के लिए उनको उनको मदद करना, promote self self learning in students, बच्चों में सेल्फ लर्निंग को पैदा करना, या encourage healthy competition among the students. तो ये आ, बच्चों के दरमियान हेल्दी कंपटीशन, मुकाबले पैदा करना। तो ये सेल्फ लर्निंग यानी बच्चों के अंदर ख़ुद से वो सीखना, कैसे खुद से सीखना है ये चीज़ वो आ, उनके अंदर पैदा हो जाए। तो ये जो है ना हायर एजुकेशन लेवल पे एक टीचर का रोल होता है। Which one of the following teachers would you like the best, like the most? आप कौन से टीचर को पसंद करेंगे? पंक्चुअल टीचर को, who often amuses students, जो बच्चों को हंसाता है, अम्यूज करता है, हैविंग रिसर्च एप्टीट्यूड, जिसका रिसर्च का एप्टीट्यूड होता है, loving and having high idealistic philosophy. तो एक जो टीचर जो है ना तो रिसर्च का एप्टीट्यूड होता है जिसका, उसको आप लाइक करेंगे, उससे आपके अंदर भी ये एप्टीट्यूड पैदा होगा, तो ये नॉलेजेबल टीचर होता है। Micro teaching is most effective for the student teacher. Micro teaching ये होती है ना, छोटे लेवल पे, उसमें क्लास की तादाद भी कम होती है, वक्त भी कम होता है, उसमें प्रैक्टिस की जाती है। तो ये जो है ना ड्यूरिंग द प्रैक्टिस टीचिंग ये ये इफेक्टिव होती है micro teaching.
Which is the least important factor in teaching, तो कम कम से कम जो अहम फैक्टर है टीचिंग में वो कौन सा है? Punishing the students, lecturing in impressive way, यानी बेहतरीन तरीके से आप लेक्चर दें, maintaining discipline in class, class में डिसिप्लिन को मेंटेन करें, draw drawing sketches and diagrams on the black board, diagrams और स्केचेस वगैरह आप ब्लैक बोर्ड पे बनाएं, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, लेकिन लीस्ट इंपॉर्टेंट क्या है? बच्चों को पनिश करना। Verbal guidance is least effective in the learning of, आप जो ज़बानी आप जो गाइडेंस देते हैं ना बच्चों को वो कम कम इफेक्टिव होती है क्या लर्न करने में? स्किल्स, एप्टीट्यूड्स, एटीट्यूड्स, रिलेशनशिप। देखें ना, ज़बानी कलामी बात से रिलेशनशिप, एटीट्यूड्स, एप्टीट्यूड्स ऐसे ही बनते हैं ना, लेकिन जो स्किल्स होती हैं वो प्रैक्टिकल वर्क से पैदा होती हैं। ये हो जाएगा answer. Most appropriate purpose of learning is, learning का जो मकसद है वो क्या है? पर्सनल एडजस्टमेंट है, सोशल एंड पॉलिटिकल अवेयरनेस है, मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर और प्रिपेयर वनसेल्फ फॉर एम्प्लॉयमेंट। तो देखें ना, लर्निंग का असल जो तारीफ ही एजुकेशन की वो क्या है? मॉडिफिकेशन ऑफ बिहेवियर, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है। The students who keep on asking questions in class should be, जो बच्चे बार बार सवाल करते हैं क्लास में ना, उनको क्या करना चाहिए? इनकरेज टू कंटिन्यू क्वेश्चनिंग, उनको आप इनकरेज करें कि वो क्वेश्चन मजीद करें। Advise to meet the teacher after the class, उनको ये हदायत दें कि वो टीचर को क्लास के बाद मिलें। Advise not to disturb during the lecture, उनको कहें कि आप लेक्चर में हमें डिस्टर्ब ना करें। या encourage to find answers independently, उनको आप ये हौसला दें कि अपना जवाब जो है तो ख़ुद से वो तलाश करने की कोशिश करें। तो ऐसे करेंगे तो बच्चों की मज़ीद ज़्यादा, जो बच्चे ज़्यादा सवाल करते हैं ना तो वो इंटेलिजेंट बच्चे होते हैं, तो इससे उनकी एक तरह की जो है ना तो मज़ीद इस चीज़ में इजाफ़ा होगा और वो मज़ीद बेहतर तौर पर वो लर्न करेंगे। उनको आप ये काम पे लगाएंगे कि इनका जवाब भी आप ढूंढें तो उनकी ये है कि एक तरह की सेटिस्फेक्शन हो जाएगी। Maximum participation of students is possible in teaching through, आप अगर चाहते हैं कि बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जो है तो पार्टिसिपेट करें क्लास में, तो वो कैसे करेंगे? लेक्चर मेथड में करेंगे, ऑडियो विजुअल एड्स के ज़रिए वो पार्टिसिपेट करेंगे, टेक्स्ट बुक मेथड से करेंगे या डिस्कशन से करेंगे। तो जब आप डिस्कशन करेंगे ना तो बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करेंगे आपकी क्लास में, ज़रा वो भी इसमें शामिल हो जाएंगे टीचिंग के अंदर। <clears throat> Use of radio for higher education is based on the presumption of, अगर आप रेडियो को इस्तेमाल करते हैं ना हायर एजुकेशन में तो क्या आप चीज़ ये प्रिज्यूम करेंगे, आप समझ के रेडियो को इस्तेमाल करेंगे। Replacing teacher in the long run, के आप टीचर की जगह रेडियो इस्तेमाल करेंगे, बाद में फ्यूचर में टीचर का रोल ख़त्म कर देंगे। एनरिचिंग करिकुलम बेस्ड इंस्ट्रक्शन, करिकुलम की बुनियाद पे जो इंस्ट्रक्शन है उसको बेहतर करने के लिए, या everybody having access to radio set, तो आप ये समझेंगे कि तमाम लोगों के पास रेडियो सेट की फैसिलिटी है, या other means of instruction getting outdated, या दीगर जो ज़राए हैं ना इंस्ट्रक्शन देने के वो ख़त्म होते जा रहे हैं, आउटडेटेड होते जा रहे हैं। तो आप ये एज्यूम करेंगे कि तमाम लोगों के पास रेडियो है, तभी आप क्या करेंगे, रेडियो को as a instruction instructional material आप इस्तेमाल करेंगे। The teacher has been glorified by the phrase friend, philosopher and guide because teacher को ये क्यों कहा गया है कि वो फ्रेंड, फिलासफर और गाइड है? क्योंकि वो एक पैट्रियोट है, transmits high value of humanity to students, तो एक हाई वैल्यूज़ जो है तो स्टूडेंट्स के अंदर वो ट्रांसमिट करता है। He is the great reformer of the society, society का एक रिफॉर्मर है, उसको सोसाइटी को बेहतर करता है, उसको तश्कील देता है सोसाइटी को। He has to play all vital roles in the context of society, society में उसका अहम किरदार है। तो आप उसको क्यों कहते हैं फिलासफर और गाइड? क्योंकि वो क्या करता है कि हाई वैल्यूज़ जो होती हैं ना ह्यूमैनिटी की, वो स्टूडेंट्स के अंदर वो आ, आगे वो ट्रांसमिट करता है, इसलिए उसको हम फिलासफर, फ्रेंड और गाइड कहते हैं। The most important cause of failure for teacher lies in the area of, अगर एक टीचर फेल हो जाता है ना तो यानी कि टीचिंग में वो सही काम नहीं करता, उसका किरदार ठीक नहीं है, या उसका एक तरह से उसकी परफॉर्मेंस उस तरह से नहीं है, यानी टीचर फेल हो गया है। वो कैसे? वर्बल एबिलिटी से, स्ट्रिक्ट हैंडलिंग ऑफ स्टूडेंट्स की वजह से, इंटरपर्सनल रिलेशन की वजह से, या lack of command over knowledge of the subject. तो टीचर अगर फेल होगा ना तो छोटी छोटी और भी रीजंस होंगी, लेकिन सबसे बड़ी रीज़न क्या होगी? ये होगी कि उसका जो है ना कमांड नहीं होगी अपने सब्जेक्ट के ऊपर, उसके उसके पास नॉलेज नहीं होगा, तभी वो फेल हो सकता है। A teacher can establish rapport with students by, students के साथ वो रैपो अपना एस्टेब्लिश कर सकता है, मेल जोल अपना बेहतर बेहतर कर सकता है। कैसे? Playing the role of a guide, एक गाइड का रोल करके, becoming a friend to students, students का फ्रेंड बन के, becoming a figure of authority, एक अथॉरिटी की एक फिगर बन के, यानी कि जो है तो बच्चों को दबा के, impressing students with knowledge and skill, बच्चों को जब मुतासर करेगा अपने नॉलेज और स्किल के ज़रिए से, उससे क्या होगा, <clears throat> टीचर की बच्चों के साथ रैपो डेवलप होगी। Education is a powerful instrument of social transformation, personal transformation, cultural transformation, all of the above. तो एजुकेशन ये है कि ये तमाम जो है ना सोशल ट्रांसफॉर्मेशन जो है ना, और ये कल्चरल और पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन का एक टूल है basically. A teacher's major contribution towards the maximum self realization of students is affected through, यानी कि अगर टीचर चाहता है कि बच्चों की सेल्फ रियलाइजेशन हो, यानी कि अपने आप के बारे में वो जाने कि उन्होंने कितना सीखा है, कैसे सीखा है, तो उनकी एक तरह की अपनी असेसमेंट हो। तो ये बच्चे जब हाई लेवल पे सीखना शुरू करेंगे तो तभी वो इधर सेल्फ रियलाइजेशन की तरफ भी जाएंगे। तो वो कैसे हो सकता है? Strict control of classroom activities, classroom activities को वो कंट्रोल करेगा तो strict inform reinforcement of academic standards, standards को वो बरकरार रखेगा। Constant fulfilment of students needs, students की ज़रूरतों को पूरा करेगा। या sensitivity to students needs, goals and purposes, बच्चों की जो है ना ज़रूरतों को, उनके गोल्स, अहदाफ को, उनके मकासद को वो सामने रखेगा और उसके अकॉर्डिंग वो पढ़ाएगा तो बच्चे सेल्फ रियलाइजेशन की तरफ जाएंगे, एक्चुअलाइजेशन की तरफ वो जाएंगे, वो ज़्यादा से ज़्यादा सीखेंगे तो तभी इधर आएंगे। तो ये इन चीज़ों का अगर वो ख्याल रखेगा तो ऐसा होगा। Which of the following teacher will be like most, कौन सा टीचर ज़्यादा पसंद किया जाएगा? Loving teacher, a teacher of high idealistic attitude, और टीचर who is discipline, जो डिसिप्लिन वाला है, या आइडियल एटीट्यूड है उसका, आइडियलिस्टिक एटीट्यूड है, या a teacher who often amuses students, जो बच्चों को ज़्यादा अम्यूज़ करवाता है, हंसाता है, वो वो पसंद किया जाएगा। तो एक लविंग टीचर, एक प्यार करने वाला टीचर जो है तो वो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया जाता है। A teacher's most important challenges, एक टीचर का चैलेंज क्या हो सकता है? <clears throat> To prepare the question paper, question paper banana, to maintain discipline in the classroom, classroom में डिसिप्लिन मेंटेन करना, to make student do their homework, कि बच्चों से वो अपना होमवर्क करवाना, या फिर to make teaching learning process enjoyable. तो एक टीचर का इंपॉर्टेंट जो चैलेंज है ना वो ये है कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस बोरिंग ना हो बल्कि इंजॉयबल हो, तो तभी वो एक बेहतर टीचर कहलाएगा। Value value addition in education stands for, इससे क्या मुराद है? यानी एजुकेशन में वैल्यू एडिशन करते हैं, वैल्यू एजुकेशन, इससे क्या मुराद है? तो इंक्लूजन ऑफ विर्च्यूज, नेकियां, विर्च्यू का लफ्ज़ी मतलब नेकी होता है, वो आप शामिल करते हैं। Making a student to get a job, एक बच्चे को इस काबिल बनाते हैं कि वो नौकरी हासिल कर सके, या मेकिंग अ स्टूडेंट हेल्दी, एक बच्चे को आप सेहतमंद बनाते हैं। All round development of personality, personality develop करते हैं बच्चों की मुकम्मल तौर पे। तो वैल्यू एजुकेशन ये है ना, या विर्च्यूज़ उसमें आप जब ऐड करते हैं तो ये वैल्यू एजुकेशन होती है, यानी कि अच्छी चीज़ें उसमें आप ऐड करते हैं, मॉरल वैल्यूज़ और virtues. When a normal student behaves in an erratic way manner in the class you would, जब एक आम बच्चा जो है तो वो गलत तरह का रवैया क्लास में रखता है, बिहेव करता है बुरी तरीके से, तो आप क्या करेंगे? इग्नोर करेंगे स्टूडेंट को, ask the student to leave the class, बच्चे को क्लास से निकाल देंगे, talk to the student after the class, class के बाद बच्चे से बात करेंगे, या pull up the student then and there, उधर इधर उधर उसको फेंक देंगे। तो इस तरह से जो एक आम बच्चा इस तरह से बिहेव करेगा ना, तो उसको आप क्या करेंगे, क्लास के बाद उससे आप बात करेंगे।
Why do teachers use teaching aid? Teaching aids क्यों इस्तेमाल करते हैं टीचर? फॉर स्टूडेंट्स अटेंशन, बच्चों की तवज्जो के लिए, टू मेक स्टूडेंट्स अटेंटिव, ताकि बच्चे तवज्जो दे सकें, to make teaching full fun filled, teaching को एक फ़न बनाने के लिए, to teach within understanding level of students. तो टीचिंग एड आप इसी इसीलिए इस्तेमाल करते हैं ना कि जो बच्चों का अंडरस्टैंडिंग लेवल है उसी के अकॉर्डिंग उनको पढ़ाएं। छोटे बच्चों के लिए उनकी उनके मुतालिका टीचिंग एड होंगी, इसी तरह बड़ी क्लासेस के लिए उनके अकॉर्डिंग टीचिंग टीचिंग एड्स होंगी। तो इससे अंडरस्टैंडिंग लेवल के अकॉर्डिंग आप बच्चों को पढ़ाएंगे, टीचिंग एड आप इस इसलिए इस्तेमाल करते हैं। और अटेंशन अटेंटिव और ज़्यादा वो इंटरेस्टिंग भी होता है, लेकिन असल में ये आप इसलिए टीचिंग एड इस्तेमाल करते हैं। Attitudes, concept, skills and knowledge are products of. तो स्किल्स, कंसेप्ट्स और एटीट्यूड्स ये कैसे कैसे पैदा होते हैं? हेरिडिटी की वजह से, यानी आप विरासत की वजह से, रिसर्च करके आपके अंदर एटीट्यूड, कंसेप्ट्स और स्किल्स और नॉलेज आते हैं। लर्निंग की वजह से या एक्सप्लेनेशन की वजह से। जब आप लर्न करते हैं ना, कोई चीज़ सीखते हैं, तो उसके बाद आपके अंदर ये सारी चीज़ें पैदा होती हैं लर्निंग की वजह से। Which among the following gives more freedom to the learner to interact? तो कौन सी चीज़ एक एक लर्नर को, एक बच्चे को इंटरेक्ट, गुफ्तगू करने के लिए, बातचीत करने के लिए, कम्युनिकेट करने में मदद देती है? कौन सी चीज़ ज़्यादा से ज़्यादा मदद देती है? फिल्म का इस्तेमाल, small group discussion, lectures by experts, experts के lectures, viewing country wide classroom program on TV. TV पे आप देखते हैं जब क्लासरूम प्रोग्राम, तो देखें ना इंटरेक्शन ये है, कम्युनिकेशन कैसे करता है बच्चा, जब उसको डिस्कशन करवाएंगे आप ग्रुप के अंदर तो वो ज़्यादा से ज़्यादा कम्युनिकेशन पैदा होगी। Which of the following skills are needed for present day teacher to adjust effectively with the classroom teaching? <clears throat> मौजूदा दौर के टीचर को क्लासरूम के साथ एडजस्ट होने में कौन सी चीज़ ज़्यादा मदद देती है मौजूदा दौर के टीचर को? कंटेंट मास्टरी, उसको कंटेंट के ऊपर मास्टरी हासिल हो, ज़्यादा से ज़्यादा उसके अंदर नॉलेज हो उसके पास। Use of technology in teaching learning, teaching learning में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल, नॉलेज ऑफ स्टूडेंट्स नीड्स, बच्चों की ज़रूरतों का पता हो उसको, और क्या है कि ये तमाम चीज़ें अगर उसके अंदर होंगी, कंटेंट में मास्टरी होगी, टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करेगा, बच्चों की ज़रूरतों का पता होगा, तब वो क्या होगा, एक इफेक्टिवली वो एडजस्ट कर सकेगा क्लासरूम इन्वायरमेंट के अंदर। The primary duty of teacher is to, teacher का एक जो है ना बुनियादी उसका उसकी जिम्मेदारी क्या है? Value system in the students, यानी बच्चों के अंदर वैल्यू सिस्टम पैदा करे। Raise the intellectual standard of the student, बच्चों का जहनी बच्चों की जहनी सतह को बुलंद करे। Help all round development of the students, बच्चों को मुकम्मल तौर पे एक तरह से डेवलप करे। या improve the physical standard of the students, बच्चों का फिजिकल स्टैंडर्ड बेहतर करे। तो help all round development of the student, यानी कि बच्चों की मुकम्मल तौर पे एक तरह की वो डेवलपमेंट करे, ये प्राइमरी ड्यूटी है एक टीचर की, हर तरह से बच्चे डेवलप हो सकें। Micro teaching is more effective. Micro teaching क्यों इफेक्टिव होती है?
During the teaching practice, ये पहले भी आ चुका है सवाल, यानी कि टीचिंग प्रैक्टिस में माइक्रो टीचिंग जो है ना इफ़ेक्टिव होती है। और ये टीचिंग प्रैक्टिस के लिए बेसिकली ये टीचर्स के लिए होती है ना, टीचर ट्रेनिंग में इस्तेमाल होती है माइक्रो टीचिंग। और ये छोटे लेवल पे जो है ना वो उसमें टाइम भी कम होता है, उसमें पार्टिसिपेंट्स भी कम होते हैं, उसमें ये है कि वो प्रैक्टिस की जाती है टीचिंग की। और दीगर जो है तो स्टूडेंट्स को भी आप जब ये माइक्रो टीचिंग करवाते हैं ना तो अपनी क्लास में करते हैं आप, तो उसमें भी बच्चे कम होते हैं, आपका वक्त भी कम होता है और हैं आप छोटे लेवल पे जो है ना जाके उनको इंस्ट्रक्शन देते हैं। तो ये इस तरह से माइक्रो टीचिंग जो है तो इफ़ेक्टिव होती है प्रैक्टिस के लिए। तो <clears throat> ये था आज का लेक्चर, उम्मीद है आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। तो इंशाअल्लाह फिर किसी लेक्चर में आपसे मुलाकात होती है। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।